नमस्कार दोस्तों, ravindra singh bhati का इससे पहले आपने ऐसा अवतार नहीं देखा होगा। भाटी पूरे फॉर्म में हैं, एक के बाद एक सरकार पर जमकर वार कर रहे हैं। भजनलाल के सारे मंत्री भाटी को बस देखते रह गए हैं। Rajasthan विधानसभा के बजट सत्र के दौरान शिव विधायक ravindra singh bhati ने Rajasthan कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन को लेकर बड़ा खुलासा किया। भाटी ने आरसीडीएफ को Rajasthan चोर डाकू फेडरेशन तक कह दिया। भाटी ने कहा कि डेयरी प्रोडक्ट पर प्रोडक्शन डेट नहीं है, मशीन खरीदने के लिए करोड़ों का टेंडर भुगतान हो गया है, लेकिन अभी तक मशीन आई नहीं। सीकर में कभी टेंडर नहीं हुआ, लेकिन भुगतान लेकर ठेकेदार फरार हो गया। भाटी यही नहीं रुके, कहा कि मेरे से पहले अलग-अलग सदस्यों ने घोटाले और भ्रष्टाचार की बात की है। मालपुरा में बटर पैकिंग मशीन खरीदने के लिए सिंगल टेंडर किया गया, एक करोड़ अस्सी लाख रुपए का भुगतान भी किया गया, लेकिन दुर्भाग्य से न तो मशीन आई और न पैसा किसके खाते में गया किसे भी नहीं पता है। आरसीडीएफ दूध पाउडर और लगभग चौदह हजार टन घी का स्टॉक किसी काम का नहीं है। प्रोडक्शन की कोई डेट नहीं है, एक्सपायरी डेट लिखी गई है। एक तरफ शुद्ध के लिए युद्ध कर रहे हैं तो दूसरी तरफ सरकारी उपक्रम का एक्सपायरी माल मार्केट में बेच रहे हैं। जयपुर में एक डेयरी का इतना बड़ा स्टॉक और शोरूम है, लेकिन हमारे ज़िले में नहीं है, जबकि पशुधन सबसे ज़्यादा है, लेकिन डेयरी के मामले में कोई विकास नहीं है। हमारे यहाँ प्रोडक्शन ज़्यादा है, लाने वाला कोई नहीं है। ऊँटनी के दूध से कैंसर सही होता है, लेकिन इसका इस्तेमाल नहीं हो रहा है। मंत्री से मांग है कि गांव की अर्थव्यवस्था मजबूत करने के लिए डेयरी को मजबूत करें। भाटी ने डेयरी पार्लर का जिक्र करते हुए कहा कि एक फर्म को उन्हें लीज पर दिया, ढाई करोड़ रुपए इंड्रावेंट पर खर्च किए गए और बिना किसी टेंडर के सीधा काम दे दिया गया। इसकी जांच होनी चाहिए। सीकर में टेंडर होने की बात कही गई है, ठेकेदार करोड़ों रुपए डेयरी को लेकर भाग गए हैं और जांच भी नहीं हुई। इसके बाद भाटी ने कहा, अब आरसीडीएफ का नाम Rajasthan चोर ठेकेदार फेडरेशन हो गया है। दोस्तों, आपको क्या लगता है ravindra singh bhati के मुद्दे पर सरकार की तरफ से कौन जवाब देगा? क्या Rajasthan में दूध डेयरी का विकास पर भाटी के इलाके में फोकस पर भजनलाल सरकार कर पाएगी या नहीं कर पाएगी? आपकी जो भी राय है आप कमेंट कर कर हमें बता सकते हैं।